Welcome students, आज की क्लास में आपका स्वागत है। मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं r I T चैनल। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास में हम लोग देखेंगे कि Internet Banking क्या है, यानी कि Internet Banking में N F T, R T G S, I M P S इसके द्वारा हम पेमेंट कैसे कर सकते हैं। यानी कि जब आप एक बैंक से पैसा दूसरे बैंक में ट्रांसफर करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें तीन तरीका बताया गया है कि हम बैंक के माध्यम से तीन तरीके ये और ऑनलाइन कर सकते हैं, और ये है Internet Banking. Internet Banking में हमें N F T, R T G S, I M P S ये फीचर हमें प्राप्त होता है। ये मैं आपको ऑनलाइन करके भी दिखाऊंगा कैसे ट्रांसफर होता है। तो आज के इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखते जाइए ताकि आपको पूरा बात समझ में जाए कि Internet Banking क्या है। अगर हमें किसी को एक लाख, दो लाख, दस हजार, पंद्रह हजार तो थोड़ा छोटा अमाउंट है, आप कर सकते हो बाई कैश, लेकिन ज्यादा पैसा एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पांच लाख, दस लाख अगर ट्रांसफर करना है तो एक बैंक से दूसरे बैंक में ट्रांसफर करने के लिए आपको दिक्कत होती है। ऑनलाइन आपको बहुत ही आसानी से इस फीचर के द्वारा आप ट्रांसफर कर सकते हैं। अब इनमें किस किस में क्या है ये हमें अलग से आपको बताना पड़ेगा जो है कि एन एफ टी में हम क्या कर सकते हैं, आर टी जी एस क्या है और I am P S क्या है। इनके बारे में तो कॉमन बात जो है वो तो एक रहती है, लेकिन जो इनसे संबंधित जानकारी, लिमिट, वो सब आ, बदलती रहती है। अलग अलग बैंक में ये हो सकती है अलग अलग। तो मैं आपको यहाँ एक कॉमन बैंक जैसे कि एस बी आई के बारे में आपको बता देता हूँ। बाकी अलग अलग बैंकिंग है उनमें इनकी लिमिट कम ज्यादा भी हो सकती है। आपको उस बैंक से संबंधित जानकारी आपको पता करनी पड़ेगी। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमें Internet Banking में N F T, R T G S और I am P S क्या है। सबसे पहले हम लोग यहाँ ओपन करेंगे। ये ट्रिपल सी का जो चैप्टर है Internet Banking, इससे अंतर्गत है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये ट्रिपल सी के दृष्टि से कितना महत्वपूर्ण है ये तो इम्पोर्टेंट उतना नहीं है, ये उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि ऑनलाइन बैंकिंग क्या है, यानी ऑनलाइन बैंकिंग हम लोग कैसे यूज करते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पे आपको इनकी थोड़ी सी जानकारी देंगे Internet Banking के बारे में थोड़ी सी, और फिर इसको प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे कि होता क्या है। चलिए इसको मैं हिंदी में कर लेता हूँ थोड़ा सा।
तो चलिए मैं आपको हिंदी में थोड़ी सी इसकी जानकारी दे देता हूँ क्या होता है ऑनलाइन बैंकिंग में ये फीचर्स हमारे। देखिए, आजकल के व्यस्त जीवन में किसी के पास इतना समय नहीं कि वो बैंक का काम कर सके, लंबी लंबी लाइन लगी होती है। ऐसे में हम लोग Internet banking अच्छा विकल्प है इन सब के लिए। अब इसमें हम लोग बैंकिंग सुविधाओं में, Internet banking में R T G S और N E F T इनके मदद से कैसे करते हैं इनके बारे में देखता हूं कुछ अगर डिटेल्स में है तो मैं आपको, तो चलिए मैं यहाँ पे N E F T और I am P S के बारे में भी बता देता हूँ साथ ही में आपको। चलिए देखते हैं क्या है यहाँ पे। आर बी आई ने बैंक के एक खाते से किसी दूसरे खाते में पैसे के इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर के लिए दो विकल्प ऑफर किए हैं, जिसमें N E F T national electronic fund transfer, R T G S यानी रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, और जो I am P S है वो अभी ज्यादा नया है इसलिए इसमें दिया हुआ नहीं है। ये ट्रांसफर इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग फैसिलिटी के जरिए ही प्राप्त किए जा सकते हैं। आइए देखते हैं इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी हम यहाँ पे। तो यहाँ पे हम देखेंगे थोड़ी थोड़ी जानकारी हम लोग यहाँ पे देखते हैं। देखिए, जिस आदमी को पैसा भेजना है यानी कि बेनिफाई, उसे बेनिफिशी बेनिफिशरी के तौर पर ऐड करना जरूरी है। यानी कि जब आप अपना अकाउंट बनाएंगे तो उसमें आपको एक बेनिफिशरी अकाउंट ऐड करना होता है, यानी कि इसको भेजना है उसको हम लोग बेनिफिशरी अकाउंट बोलते हैं। उस शख्स का बैंक अकाउंट डिटेल भी मालूम होना चाहिए। इसके तहत बेनिफिशरी अकाउंट होल्डर का नाम, account number, bank branch number, I F S C code, ये सब डिटेल भरनी होती है। इसके बाद आपको एक बारह से चौबीस घंटे का प्रोसेस होता है। वैसे इस समय ये लगता है चार घंटे का। पहले का ये जानकारी इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि लेटेस्ट में आप चार घंटे लगता है। ये जांच पूरी हो जाने के बाद आपका अकाउंट एक्टिवेट होता है। आपको बता दें जानकारी के लिए कि जब आप बेनिफिशियरी अकाउंट ऐड करते हैं तो आपको चार घंटे का मौका क्यों दिया जाता है। <clears throat> ऑनलाइन पे तत्काल क्यों नहीं हो जाता? ऑनलाइन है इसलिए तत्काल नहीं होता है, क्योंकि चार घंटे का जो मौका दिया जाता है वो ये है कि कोई अगर गलत आदमी या आपके अकाउंट को कोई दूसरा व्यक्ति यूज कर रहा है तो आपके मोबाइल पर एक मैसेज भेजा जाता है।
और जब एक्टिवेट होगा तो मैसेज आता है, यानी कि आपको दो या तीन मैसेज आपके मोबाइल पर आते हैं और ये आपको एक जानकारी दी जाती है कि आपके अकाउंट में इस व्यक्ति का अकाउंट ऐड किया जा रहा है। अगर आप उस जानकारी से संबंधित अगर आप उसे रोकना चाहते हैं तो आप उसे रोक सकते हैं। चार घंटे के बाद में जब Fund ट्रांसफर होगा तब आपके पास फिर से मैसेज आएगा। अब आप जब का अकाउंट ऐड हो चुका है तो आप यहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी N F T R T G S का प्रयोग कर सकते हैं। वैसे इसका जो यूज है वो दिन में ही आपको करना होता है, रात में नहीं करना होता। उसकी वजह क्या है कि अगर आपने रात में कर दिया तो वो अगले डे में ट्रांसफर हो जाएगा, क्योंकि ये भी ट्रांजैक्शन सारे ऑनलाइन होते हुए भी इन्हें बैंकिंग जो एम्प्लॉयज हैं वो इनकी मॉनिटरिंग करते हैं और उसके बाद ही इसको ट्रांसफर जब तक वो नहीं करते तब तक ये हो नहीं पाता है। इसके बाद बेनिफिशियरी नाम, राशि, ये सब आपको भरना है डिटेल्स। फिर आपके पास एक सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन पासवर्ड आता है और वो ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको भरने के बाद में एन एफ टी के थ्रू आप कर सकते हैं। इसे थोड़ा वक्त लगता है, जबकि आर टी जी एस में आप रियल टाइम यानी तत्काल कर सकते हैं। एन एफ टी में आपको Fund ट्रांसफर होने में भी कुछ समय लगता है, जो मैंने आपको बताया। आर टी जी एस आपका रियल टाइम में ही चला जाता है। आर टी जी एस के जरिए कम से कम दो लाख रुपए की रकम ट्रांसफर की जा सकती है। एन एफ टी के लिए इस तरह की कोई सीमा नहीं, यानी कि आप इसमें ज्यादा पैसा भी भेज सकते हैं एन एफ टी में। एन एफ टी के जरिए Fund ट्रांसफर आर बी आई के तरफ से तय सीमा के भीतर होता है, जो मैंने आपको बता दिया कि ये दिन में होता है, रात में नहीं होता। यानी कि आपको रात में अगर भेजा है तो ये मना नहीं करेगा, लेकिन ये अगले डे में ट्रांसफर हो जाएगा। आर टी जी एस ट्रांजैक्शन तत्काल सेटल हो जाता है। तो एन एफ टी और आर टी जी एस के जरिए का Fund ट्रांसफर बैंक ब्रांच के जरिए भी किया जा सकता है, यानी कि आप ऑनलाइन के साथ साथ में ऑफलाइन भी आप फॉर्म इसका होता है भर करके भी कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे कि किस प्रकार से हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे I M P S. I M P S क्या है और इसके बारे में भी हम आपको थोड़ा सा बता देते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे I am P S के बारे में। तो I am P S के माध्यम से हम लोग यहाँ पे आर टी जी एस, N F T और I am P S, जैसे ही हमने पहले ही जाना है कि एन एफ टी और आर टी जी एस, तो यहाँ पे I am P S को सबसे पहले दो हज़ार दस में लाया गया था। अब इसे आए हुए लगभग आठ साल हो चुके हैं। इसे एन एफ टी और आर टी जी एस के बाद इंट्रोड्यूस किया गया, इसलिए ये लोग के बीच ज्यादा प्रसिद्ध है।
इसका इस्तेमाल कर कोई भी एक झटके में पैसा ट्रांसफर कर सकता है अकाउंट से दूसरे अकाउंट में। और यही नहीं, मैं आपको बता दूं कि आप S B I to S B I, S B I to P N B, S B I to मतलब कोई भी बैंक आप ले सकते हैं। ये जरूरी नहीं कि सेम बैंक होना जरूरी है, अदर बैंक में भी आप ट्रांसफर कर सकते हैं। जो कि मैंने आपको बताया कि उसका बैंक डिटेल्स जो भी मांगा जाता है वो होना जरूरी है। तो I am P S के बारे में यहाँ पे आपको पूरी जानकारी दी जा रही है। I am P S यानी कि हम यहाँ पे इमीडिएट पेमेंट सर्विस, तो ये कि तत्काल भुगतान सेवा है, एक ऐसे बैंकिंग पेमेंट सेवा है जिससे तहत आप रियल टाइम में पैसे को अकाउंट से दूसरे अकाउंट में भेज सकते हैं। जहां नेफ्टी और आर टी जी एस में पैसे भेजने में थोड़ा समय लग जाता है, वहीं I am P S पैसा भेजने में तत्काल होती है, कंप्लीट हो जाता है, जिससे में हमें और ज्यादा इंतजार करने की जरूरत नहीं पड़ती। National Payment Corporation of India ने सबसे पहले इमीडिएट पेमेंट सर्विस की शुरुआत की थी। सर्विस के द्वारा आप चौबीस घंटे कभी भी mobile phone, internet banking, A T M के जरिए किसी भी बैंक में इलेक्ट्रॉनिक Fund ट्रांसफर कर सकते हैं। इस सर्विस को सबसे पहले दो हज़ार दस में एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में तैयार स्टार्ट किया गया था और बाईस नवंबर दो हज़ार दस को इसे फुली सर्विस के तौर पर लॉन्च कर दिया गया। हालांकि शुरुआत में केवल कुछ ही बैंकों जैसे State Bank of India, I S F I, I C I bank, Bank of India ने लॉन्च किया, लेकिन बाद में एक्सिस बैंक और एच डी एफ सी bank ने भी प्रोवाइड बैंकों की सुविधा में शुरू कर दिया। अब एन पी सी आई की वेबसाइट पर यह सर्विस मुहैया कराने वाले सभी बैंकों की पूरी लिस्ट है। तो मुझे लग रहा है अब आपको यहाँ पे पूरी जानकारी चल गई होगी पता कि कैसे करना है, यानी कि तीनों में। तो ये जो डिफरेंसेस थे वो आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पे N E F T national electronic fund transfer, तत्काल Fund ट्रांसफर करने के लिए हमें I am P S और आर टी जी एस की जरूरत होगी। आर टी जी एस में एक लिमिट है कि दो लाख से कम पैसा नहीं ट्रांसफर हो सकता है। एन ई एफ टी में आपकी लिमिट नहीं है, लेकिन इसमें टाइम लगता है और ये ट्रांसफर होने में समय लगेगा। कोई भी बैंक बंधन नहीं है, लगभग लगभग सभी बैंक में ट्रांसफर किए जा सकते हैं। अगर कोई बैंक नहीं अलाउ करता है तो आपको उनकी लिस्ट देखनी पड़ेगी कौन सा बैंक नहीं अलाउ कर रहा है। तो Internet banking आपने यहाँ देखा, लेकिन अब कैसे होता है मैं आपको इसका प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ। तो आइए प्रैक्टिकली कैसे होता है आपको दिखा देते हैं। सबसे पहले मैं आपको स्टेट बैंक का बता रहा हूं। तो Online S B I dot com, login पे क्लिक करना है। हाँ, जिन लोगों को ऑनलाइन बैंकिंग नहीं है वो लोग ऑनलाइन बैंकिंग अकाउंट अपना बिना बैंक गए हुए क्रिएट कर सकते हैं। हाँ, लेकिन ध्यान रहे कि उनका बैंकिंग अकाउंट में फोन नंबर अपडेट होना जरूरी है, अन्यथा वो ऑनलाइन बैंकिंग सुविधा नहीं ले सकते हैं। तो यहाँ पे लॉगिन किया हमने, यूजर नेम मैं यहाँ भरूंगा जो है अपना, पासवर्ड यहाँ पे भरेंगे हम। ये कैप्चा कोड अभी जल्दी में दिया गया है, पहले ये नहीं था। तो यहाँ पे अब मैं अकाउंट लॉगिन कर चुका हूँ। आपको बता दें कि इस जगह पे मैं फंड ट्रांसफर करने के लिए पेमेंट में आइए, फंड ट्रांसफर ऑप्शन में जाना है आपको। ऑन एस बी आई में कोई हमारा है नहीं, तो मैं यहाँ पे अकाउंट अदर कर देता हूँ। अदर बैंक ट्रांसफर दिया हुआ है, यहाँ पे आएंगे आप, यहाँ पे देखिए कि आपको I am P S से लेना है, I am P S ले लिया। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ transfer any amount instantly up to maximum two lakh per day, यहाँ पे दो लाख की लिमिट लिखी हुई है। R T G S यहाँ पे क्या ट्रांसफर अमाउंट मिनिमम कम से कम दो लाख होना चाहिए। N F T में आपको ट्रांसफर एनी अमाउंट लगभग टेन लाख यूजिंग। तो यहाँ पे आपको ये सब सुविधा दी जा रही है। फिर आपको आगे का प्रोसेस करना है, आपको यहाँ लेना है I M P S, N F T कोई भी ले लीजिए। मैं यहाँ पे N F T लेता हूँ, आपको मैं प्रोसीजर कैसे दिखाता हूँ। अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि अमाउंट भरना है ट्रांसफर करने के लिए। मैंने यहाँ पे वन रुपीज कर दिया। पर्पज जो भी आपको लेना है यहाँ पे। आफ्टर that आपको यहाँ पे अपना टिक करना है ऑप्शन, सबमिट पे क्लिक करना है और ये आपका एक सेकंड के अंदर पूरा हो जाएगा यहाँ पे। तो इस तरीके से हम यहाँ पे फंड ट्रांसफर का काम कर सकते हैं। ऑनलाइन किस तरीके से करना है, तो आपको ऑनलाइन बैंकिंग कैसे करना है, Online Bill Payment कैसे करना है, बिल पेमेंट करने के लिए जब भी आपके पास ऑनलाइन आएगा तो आपको जब भी बिल पेमेंट करने के लिए आप करेंगे तो ऑनलाइन बैंकिंग में आपको ये सुविधा देगा। फिर आपको यूजर नेम पासवर्ड जैसे ही आप आएंगे वहां पे आपको सेम प्रोसेस मिलेगा ऑनलाइन पेमेंट का, जैसे मैंने आपको अभी दिखाया था। यूजर नेम पासवर्ड भरना है, उसके बाद आपको प्रोसेस जैसा किया वैसे ही करना है। तो आज की वीडियो यहीं पे खत्म करेंगे। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये कमेंट्स करके हमें जरूर बताइएगा, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस वीडियो को दोबारा देखने के लिए आप इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और अपने सभी दोस्तों को यूट्यूब और Facebook अकाउंट पे शेयर करिए। इतना सहयोग करने के लिए धन्यवाद।